पटाक, टी सेकिंट्रिक खबर, डाउन्नूट करो तक आप कि पटाक, तुम्हें लगता है, पचास करोड चोड़ के, मैं पचास जार की नोकरी कर रहा हूं, किस लिए कर रहा हूं? तुम्हारे लिए नंबर! इस वक्त नभजो सिंग सिद्धू जी हमारे साथ मौजूद हैं उनसे पूस्ते हैं कि कौन दूलहा होगा और किस दंग से चुनाव को आगे लेगे जाएंगे सिद्धू साब आज तक में आपका स्वागत है तन्यबाद साब सब पार्टियों ने अपना घोशित कर दिया कि कौन चहरा होगा किसकी लीडर्शिप में चुनाव लड़ा जाएगा आखिर कॉंगरेस क्यों गुलजी हुई है कॉंगरेस ने क्यों नहीं अभी तक डिसाइड किया भाया ये चैन का मामला है इट इस चॉइस एंड नौट चांस देटर्मिन्स और डेस्टिनी मतलब कि आप क्या चुनते हैं इस पर निर्भर करता है कि आपका मुकदर क्या होने वाला है समझे तो ये चैन हमारी हाई कमांड का प्रेरिगेटिव है ये उनकी कमांड जो भी होगी वो सब को मानना पड़ेगा और हम एक सिपाही के नादे कमांडर को मानते है मतल मुकदर आलक मानते हैं करेगा जनता नहीं करेगा मैं क्या कहता हूँ कि हम क्या चुनते हैं और पार्टी कलेक्टिव डिसिशन लेती है हम क्या चुनते हैं पे निर्भर है कि हमारा मुकदर क्या होगा? इंसान अपना मुकदर खुद बनाता है, बाद में उसे होनी का नाम देता है तो वो सायाने हैं सरदार पटेल की पार्टी है पंडि जवाला नहरू की पार्टी है देश को अजादी देने वाली पार्टी है देश का गौरफ बढ़ाने वाली पार्टी है मातमा गांधी की पार्टी है अरे भाई अम्बेटकर साहब की पार्टी है जोनोंने संविधान की रचना दी समझेंगे नहीं तो वो कोई कच्चे नहीं है परिपक्व है परिपक्व समझते हो mature हैं तो वो जो निरने लेंगे, मन्यता है उसकी पर आपने अभी कहा कि इनसान अपना मुकद्र खुद तेह करता है तो बिल्कुल, तो मुकद्र खुद तेह करता है तो आलाग मन बीच में कहां से आ गया और आपने कहा हुआ हुआ कि बारात त्यार है कितने साल पहले? पांच साल पहले. कि बारात तुत्रू तुत्रू कर रही है और बहू पीपल तले सोही हुई है. भाई या घोड़ा खड़ा है. दूला कहा है? तो उन्होंने पांच साल बाद जवाब दिया कि भाई या हम मारे पास दूला है. तो अच्छा भाई, तुम्हारे पास दूला है, खत्म. लेकिन सिद्धू साब, क्या आपको लगता है अगर चेहरा होता कॉंग्रेस के पास, उसका फाइदा होता. चेहरा घोशित करने पे फाइदा है या नहीं? होता और है, में मानना और जानने का फर्क है. मानने ता किसी और की होती है, जानना खुद कानुब होता है. इसलिए इस बात को समझो गुरू, कि जो हाई कमांड बोलेगी, वो हमें मानने हैं. पर जमीन पे आप है सिद्धू साब, आप इतना कैमपेइन करने हैं, इतना लोगों से मिल रहे हैं, आपको लगता है कि लोग पूछते हैं कि आपका चेहरा कौन, क्योंकि इतने मार मची हुई है कॉंग्रेस के बीतर, लोग कहते हैं, नव्जोसिंग सिद्धू बनेंगे चुनाओ के बाद, या चन्नी रहेंगे, या कोई तीसरा हैगा, तो कन्फूजन है नहीं, कन्फूजन तो दूर होना चाहिए, आपको लगता है, और आपको लगता है कि अगर कर दे तो बहतर होगा, फाइदा होगा कॉंग्रेस को, confusion हो सकता है दो हफ़ते पहले दूर हो जाए जिस तरह पिछली बार होई थी हो सकता है ना दूर हो हो सकता है confusion का फाइदा हो कहते हैं the cup is half empty कई कहते हैं half full देखने का नजरी है भाई एक ही सिके के दो पहलू है उसमें advantages भी है और disadvantages भी है छोड़ो ना यार disadvantage क्या है आप ज़्यादा बेतर जानते हूँ यह हाई कमांड जानती है ना तो हाई कमांड पर छोड़ो जर्नेल तैय करता है ना कि फौज किदर जाएगी नहीं करता नहीं करता चेहरा कौन होगा कौन मुख्यमंत्री बनोगा यह जनता तैय करती है ना कि आला कमांड यह आपका बयान नहीं था बिल्कुल जूट, सफेज जूट जूट पर जूट, जूट पर जूट यह आया कहां से मैं बताता हूं तुमें मैंने यह कहा था कि भाई अगर लोग MLA बनाएंगे तब ही तो आला कमांड चीफ मिनिस्टर का तैय करेगी अगर MLA ही साथ नहीं बनेंगे तो चीफ मिनिस्टर कहां से आएगा अब इस बात को किस तरह से तोड़ना है, मोड़ना है, उसमें मास्टर हो आप नहीं हम क्या मास्टर हैं जो बयान आते हैं तो बयान आपको बोल दिया अब इसको कितना तोड़ना है, कितना मोड़ना है कैसे पेश करना है, बताईएगा मैंने ये कहा था सिद्धू साब, एक चीज़ मैं जाना चाहता हूँ दो चीज़े जानी है जंडा उठाने में माहिर है जंडा उठाते रहे कैप्टन अमरेंदर सिंग के खिलाब जंडा उठाया आपने हटवा दिया उसको तो आप बीजेपी में भी यही रहा आपका आपको लगता है तो लेकिन, लेकिन, मेरा सवाल सुना आपको लगता है कि कैप्टन अमरेंदर सिंग को सिद्धू ने अटा दिया क्या 78 MLA गुर्दूवरे में बैटे थे लेकिन वहीं का अपने सुनी लीडर सिंग तो आपके थी तो आपके थी सिद्धू साथ 78 MLA 78 MLA पार्टी की मीटिंग में वो डालके उसको बाहर का रस्ता दिखाया उसकी घरवाली तक खड़ी नहीं थी उसके साथ कोई काउंसलर खड़ा नहीं था इस बात को तोड़ो मोड़ो मत लोक तंतर में ताकत चुने हुए नमाइंदों की होती उन्होंने अख्तियार पूरी तरह से इस्तिमाल किया और कैप्टन अमरेंदर सिंग को रस्ता दिखाया बाहर का क्योंकि वो जानते थे कि दस सीट नहीं आएंगी इसके नितरतु में तो वो चला हुआ कार्टूस था उसे फूक दिया मेरा सवाल कुछ और था सी दूसाब मेरा सवाल ये था कि आपने कैप्टन अमरेंदर सिंग को ले करके महिम चलाई ये आपके साथ MLA से जो भी आप कह रहे हैं मेरे साथ कोई MLA नहीं था भाया मैं तो पहले दिन से ये पूछता था कि भाई तुम नीती क्यों नहीं बना रहे शरब की तुम रेट की नीती क्यों नहीं बना रहे पैसे क्यों खाये जा रहे है स्टेट के सहसाने को खुरा क्यों लग रहा है स्टेट में नीतीय क्यों नहीं बन रही तुम बेद्बी का इंसाफ क्यों नहीं दे रहे तुम बादलों के साथ मिलके खेल क्यों खेल रहे हो नत्था सिंग और प्रेम सिंग वन and the same thing तुम ये बार्य क्यों खेलते हो तुम गरू साator का इंसाफ क्यों नहीं दे रहे तुम ढ्रग्स की रेपोर्ट क्यों नहीं क्फुलती ये सवाल थे मेरे और ये सवाल तीरों की तरह लगे उसे जखमी कर दिया सच जो है उसका अपना बल्बूता होता है और सच की ताकत कि आगे जूट को जुकना पड़ता है क्योंको जूट के पाऊं ही नहीं होता है जूटा आदमी था वो कट-पुटली था भारती जंता पार्टी के इशारों पे नाचता था ये डांस्ट टू था ये मूजिक इवन इडिन्ट लाइक दे ट्टू मेरा सवाल ये था सिद्धू साब आपके सवाल कर जाब ये आप बीजेपी में भी आपने बहुत काम किया देश बर में कैमपेंड किया वहाँ भी आपको जिन हाला जो हालात बने वहाँ छोड़ना पड़ा फिर उसके बाद रुको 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 जिन हालात की बात नहीं है सिद्धू वहाँ से कुछ लेके नहीं आया उनकी छे साल की राज्यसवा मूँ पे मार के आया कितने लोग हैं सिद्धू वहां सप्ता छोड़ के आया उन्होंने कहा अमरेच सर को छोड़ दो कुरुक्षेत्र से चुनाव लड़ो क्योंकि बादलों की बहू दूसरी बार MP बनती मैं चौथी बार बनता इसलिए जेतली साब को लाया गया उन्हें कहा गया सर्टिफिकेट देंगे हम आपको सिद्धू ना MP बना ना INB मिनिस्टर बना ना कुरुक्षेत्र से इलेक्शन बना जेतली साब डेड़ लाक से ठुके यहां उसके बाद दो मंत्री ठुके जब सिद्धू था 19 सीटे आई थी पहले इलेक्शन में 23 में से सरकार बनी हमारे सपोर्ट पर फिर 16 आई 23 में से फिर सरकार बनी बीजेपी ने जंडे में डंडा लगाया सिद्धू नहीं था दो आई तो मैं वही यह बात कह रहा हूँ आपको आप भी की बात को आगे बढ़ा रहा हूँ कि आप कहते हैं कि मैं नहीं था तो यह हाल हुआ तो मेरा सवाल यह से दुसरा लीडर्शिप थी मैं लड़ता था मैं कहता था हमारी दी गई ताकर हमारे सर पर जूती बनके कैसे बरस सकती है आप मुझे आज कैसे कह सकते हो कि जिन लोगों ने मेरे काउंसलर हरा दिये जिन लोगों ने मेर बनाने के लिए हमारी सत्ता हिला दी जिन लोगों ने हमारी दी गई सत्ता हमारे उपर ताकत बनके बरसा दी जो तसकर हैं जिन लोगों ने पंजाब को बेच डाला, गिर्वी डाला दी, उनकी कैमपेंग करने के लिए आप मुझे कैसे कह सकते हैं तो शाह साब एक बार तैयार हुए, ट्रग्स की कैमपेंग के लिए, तो हमने यहां रैली रखी थी वो रैली शाम को कैंसल हो गई, मैं गुआ से आया, तो उन्होंने कहा यार बड़े लीडर ने कैंसल कर दी, तो फिर रखी गई, दो दिन बाद मैं फिर आया, मैंने कहा जी हम अकेले लड़ेंगे, 70 सीटें चीतेंगे, दो बारा से वो रैली कैंसल हुई, उन्होंने कहा यार यह यह नहीं करने दे रहे उसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंग की रैली बादल ने करवा दी ट्रग्स की वो महिम वहीं फेल हो गई समझ लीजी यह बात मैं हमेशा मेरी उनसे कोई निजी दुश्मनी नहीं थी मैं उन्हें इतना ही कहता था कि हम अकिले एलेक्शन लड़े यह एक लाइबिलिटी बन चुके हैं इनके साथ अगर हम रहेंगे इनकी संगत में कोई पंगत नहीं यह इनकी संगत हमें गिरा देगी देरा लाइबिलिटी देर दी अलबर्टरोस अरांड आर नेक्स वो मानें भी लेकिन किस तरीके के दबाव थे क्या था क्या नहीं मैं नहीं जानता फिर जब यह कहा गया मुझे और मैं यह नाम नहीं बोलूँगा कि किस ने कहा कि आप पंजाब से दूर रही है या तो आप बादलों की कैमपेन कर दीजे या पंजाब से दूर नहीं मैंने पंजाब चुना उन्होंने बादल चुने तो यह वो हिस्टरी है ज सवाल त्याक का है ही नहीं, सवाल, सवाल, समझा, नंबर, तुम्हे लगता है, मैं नंबर लेने के लिए बैटा हूँ यहाँ, पचास करोड रोपे छोड़े हैं, मुझे एक बात बताओ, तुम्हे लगता है, पचास करोड छोड़े, मैं पचास जार की नौकरी कर रहा हूँ किसलिए कर रहा हूं तुम्हारे लिए नंबर मेरे लिए पंजाब के लोगों की जिंदगी तब्दील करने के लिए एक प्रियास है राजनीती ही एक ऐसी चीज है ना क्रिकेट क्रिकेट में आप खुशी बांड सकते हो तेलिविजन आप लोगों को एंटर्टेन कर सकते हो ल कैसे पुनर उठान होगा सिद्धू साब जब तक आपके आथ में पावर नहीं होगी आप उसी पे नहीं होगे तो कैसे करेंगा आप ये बताए ना तो आप सीम तो बनना चाहते हो ने तभी पंजाब का भला होगा तभी आपका पंजाब मोडल शुरू होगा ना लागू ह ब्धियास समझो मैं किसी पोस्ट के लिए नहीं लड़गा एक एजंड़ केंग府 कैसे कि और यह नहीं दूब करेंगे जो इपन्जाब नए रूप देना चाहते है नहीं तरीके से शुरू करना चाहते है पंजाब की जो बन्यक्त्र कि पास पोस्त तो आप गांधी जी बनना चाते हैं मैंने का जरूरी है कि पोस्ट हो किसी चीज़ को बदलने की जरूरत नहीं है तो भाई पोस्ट थी उनके पास तुम जवाब दो ना कभी कभी तुम भी जवाब दिया करो क्या गांधी जी प्रदान मंतरी थे क्या गांधी जी मुक्य मंतरी थे देश बदल दिया देश आजाद करवा दिया यह जरूरी नहीं है क्या गांधी जी रोल मोडल नहीं हो सकते किसी के और दूसरी बात यह है कि हर आदमी पोस्ट के लिए नहीं जीता हर आदमी पैसे के लिए नहीं जीता कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन में किरदार जीवे थे जिनका जमीर मरा नहीं जो बिक्ते नहीं है जो सिर्फ इतना ही चाहते हैं कि इस पंजाबी सुबे के कल्यान में मेरा कल्यान नेत कर नहीं तो भगत सिंग कैसे पैदा होता भाई नहीं तो वो लोग कैसे पैदा होते जिन पर आज भी लोग विश्वास करते हैं सरदार पटेल एक प्राइम मिनिस्टर ने एक कार ली थी उसका लोन वो सारी उमर उतार नहीं पाए आज भी वो स्टेंडर कार उनके म्यूजियम में पढ़ी है तो आपको करदार देखे नहीं वो कहां चले गए वो करदार आज पंजाब को लूटा जा रहा है आज पंजाब को गिर्वी रखा जा रहा है पच्चेस साल से एक सिस्टम बारं बार पंजाब का हनन कर रहा है पंजाब के खनन को निजी जेवों में डाल रहा है माफिया राज चल रहा है पंजाब में 25 साल क्या उस सिस्टम को बदला नहीं जाना चाहिए एक सिस्टम जहां गुरू साब ने कहा राज बिनाना ही धर्म चले हैं धर्म बिना सब दले मले हैं एक सिस्टम जो गुरू की बेदभी का इंसाफ नहीं दे सका, क्या उस सिस्टम का जाना अनिवारे नहीं है, एक बात समझिए, मैं सिस्टम को बदलने के लिए लड़ रहा हूँ, कोई मेरी निजी लड़ाई नहीं है, और इस दुनिया में कोई ऐसी, कोई ऐसी मनो कामना, लगवान ने पंक लगा के, उड़ान भरा के, पूरी न कर दियो, इसलिए हर आदमी का कोई मकसद होता है, मोटिव होता है, राजनीती सिद्धू के लिए धंदा नहीं है, राजनीती लोगों की जिन्दगी में फर्क डालने का एक जरिया है, सिद्धू साब अभी आपने क खनन माफिया, बेदवी, खनन माफिया की अगर बात करें तो अभी आपके जो मुख्यमंतरी हैं, चन्नी साब, उनके रिस्तदारों पर, उनके लोगों पर रेंड हुई एडी की, और इलेक्शन कमिशन में भी आप लोगों ने कॉम्प्रेंड किया जाकर के डेलिगेशन ग कीश दोछता हूँ, ये केस दोहजार अठारा में कैप्टन अमरेंदर सिंग की सरकार में उनकी प्रॉज़ पर डेला थाजने हैं, और वो दोहजार अठारा से लेकर, आज दोहजार बाईस तक क्या सो रहे थे तुम, चा कर रहे थे, और अगर चार साल F.I.R. कुछ दर्ज किसी भानजे को टांग दिया और वो भी एक महीना पहले इलेक्शन के यह क्या दर्शाता है यह क्या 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 है लेकिन समझाओ ना हमले तो देखे चुनाओ का मोका है से दू साब हमले विपक्षी पार्टी हमले लगातार कर रहे तो केजरिवाल ने कहा कि अब चन्नी जो है आम आदमी नहीं बलकि खनन माफिया का सरदार है वो वही उसका लीडर है जो खनन माफिया है वो आम आदमी नहीं नहीं राव तो तमाम पॉलिटिकल पार्टी है तो केजरिवाल से पूछो केजरिवाल से पूछो बलैक लिस्टेट डीप माफिया को दो जो जोन की प बिच रहा है वो पॉन्टी चड़े के पास कैसे बिच गया उसको पूछो के भाई तुम अमेरिका में गए थे कैनेडा में गए थे वो आज भी तुम से हसाब मांग रहे हैं यहां तुम टिक्तें बिच रहे हो कौन सी बात का यकीन करें तुम्हारी आठ लाख नौकरी कही चार सो मिली यहां तुम कहते हो टीचरों को गली ओ उपर से उतार देंगे 22,000 टीचर के बीच मैं बैठ के आया है वो कहते है बंधुआ मजदूर बना दिया हमें पंदरा पंदरा दिन का कांट्रेक्ट करवाता है याद दी फिर तुम महलाओं को सिर्फ 18 साल के उपर वाली कोई एक हजार दोगए क्या दिली में दिये है तुम्हारी कैबिनेट में एक महला है कै तुम पहले मुख्य मंतरी नहीं थे जिन्होंने तीनों काले कनूं नोटिफाइड है आज भी वो नोटिफाइड है कै तुम्हारी कैबिनेट में कोई पंजाबी है बताओ केजरिवाल तुम्हारा S.Y.L. के उपर क्या स्टेंड है गिर्गिट तुम्हारा अराध्यदेव है पल पल बदलते हो मुर्गा देखा है वो वैदर कॉक के ऊपर मुर्गा देखा है जिधर की हवा होती है कट-कट-कट-कट गुमता है पल में तोला, पल में माशा सितु साब आम आदमी कह रहे हैं केजरिवाल नहीं है लेकिन असली आम आदमी नकली आम आदमी के लगाई बीच में काफी चली चन्नी साब ने कहा कि केजरिवाल नकली है केजरिवाल कह रहे हैं वो असली नहीं है तो आपको लगता है चन्नी साहब आम आदमी है? आपको क्या लगता है? आम आदमी है? मैं कहता हूँ कि ये कह रहा है कि नकली केजरी वाल कुरू मैं तो कह रहा हूँ नकली सिद्धू गूम रहे हैं यहां फोटो स्टेट की दुकान पर खड़े होते हैं और जो मेरी यहां पांच साल की पॉलिसी आए हैं उन सारी पालिसियों को दहरा देते है कि 25 करोड हम भी लाएंगे कहां से लाएगा तु? शराब तू तो तुनमें बेच दी गली-गली तो 30,000 करोडOR रूपय कहां से आएंगे? 20,000 करोड रूपय कह रहे हैं सैंड से आएंगे अरे ये तीन हजार करोड निकाल दे मैं टांगों के नीचे से निकल जाओंगा कौन सी बात करते हो जब सिद्धू इस माफिय के खिलाफ लड़ रहा था पांच साल पहले जब सिद्धू सैंड माइनिंग के लिए हजार रुपे ट्रॉली की बात करता था जब शराब की माइनिंग के खिलाफ शराब की जो नाजाइस बिक्री है उसके खिलाफ बोलता था कॉर्पोरेशन की बात करता था तो तुम घुटने लगा के तलवे चाट रहे थे थूक के चाट रहे थे और मजीठिया से रिटन माफी मांग रहे थे कबूतर की तरह आँख बंद करके बड़े मुद्दे नहीं सुलजाए जाते तुम एक संपन राज्य के मालिक हो शिला जी ने तुमें 2002 में एक सेल्फ रिलाइंट राज्य दिया ये पांच लाख करोड के करजे में दवा हुआ राज्य है साब कैसे ने कालोगे कहां से पैसे लाओगे कौँसा ब्रगद लगा थे तुम्हारे पास क्या तुम्हारी नीती है किस तरह से तुम करोगे आओ बेठो आज तक पर बेठो मेरे साथ बेठो बहस करो दुनिया को बताओ मैं भी बताऊँगा सित्व साब तो आम आदमी मानते हैं को चनी साब को आपकी आम आदमी है वो भाईया मेरी एक बात सुनो मेरे मानने या जानने से क्या होगा पंजाब के लोग मानते हैं तो खत्म मानते हैं मैं कहरा हूँ मेरी एक बात समझो अगर वो इलेक्शन जीता है अगर हमने 78 ML बनाए और अगर उसके बाद हम 8 MP जीते अगर हमने सारी काउंसल जीती अगर हमने बाई एलेक्शन जीते तो लोग मानते हैं न अच्छा एक वियापन सिदू साब अभी चल रहा था जिसमें सोनु सूद बोल रहा है कि जो बैक पेंचर होता है जो पीछे से आता है जो कोशिश नहीं करता है वही मुख्यमंतरी बनता है वही दाविदार होता है और उसमें जो वियापन था उसमें सिरफ चनिस साब को दिखाए गया खाना खाते हुए जैसे कि प्रोजेक्शन हो अगर ऐसा होगा भी तो इसका कोई फरक नहीं पड़ेगा सिरफ हाई कमांड को एंडॉर्स करता है समझा ना हम वो लोग है जो वफा करनी जानते है समझे और वो वफा हमारी प्रियांका गांधी राहुल गांधी और सुनिया गांधी के प्रती है खानदानी लोग है वो नेक लोग है वो विश्वास के पात्र हैं वो लोग उम्र भर ता उम्र नवजोट सिंग से दू की आखरी स्वास तक कॉंग्रस और ये तीनों लोग मेरे लिए आदर निये हैं, आदर शे चिन्नी और आप जब मुख्यमंत्री बने तो बोल्टन टेमबल दोनों साथ गए दोनों हाथ पकड़े हैं, दिखाई दिए पहली बार लेकिन बोई एक ही बार हुआ है, उसके बाद दोनों साथ दिखाई ने दिए, हाथ पकड़े रिए एक दूसरे का प्रैस कॉन्ट्स में दिखाई दिए एक दो जग है आप लेकिन वो जो नजारा था कि बैटके चाही पी रहे हैं आप तीस टाल पे तो ऐसे क्या बज़ा है क्या दोनों में सब ठीक ठाक है तो नजारे तुम ही लेते हो क्या नी सब ठीक ठाक है न चेनी और आपके बीच में तो परमान देने की जुरूवत है सूर्य परमान देता है कि उसमें परकाश है गुरूवत परमान उसका तेज है परमान सरकार का बकार है धन्यवाद नवजोव सिंग सिदू जी हमसे बात करने के लिए ये थे सिदू साब झाल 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 झाल